फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं आपके ही अपने चैनल कमल नंदलाल पर, यूट्यूब, फेसबुक और आईजी टीवी नेटवर्क पर। फ्रेंड्स, हम आपके लिए लेकर आए हैं कमल नंदलाल का राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सिंपल से उपाय, राशि अनुसार ही आपका लकी नंबर और लकी कलर भी, पंचांग बताएंगे और दिशाशूल की भी जानकारी देंगे। आपको ये भी बताएंगे कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें, और प्रोग्राम के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा स्पेशल उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटके में दूर कर देगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं राशिफल की पंचांग के साथ में। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है 22 दिसंबर 2023, मार्गशीर्ष शुक्ल दशमी पर चंद्रमा मेष राशि और अश्विनी नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा यानी कि लकी नंबर रहेगा फाइव, लकी कलर रहेगा ग्रीन, लकी डायरेक्शन रहेगी नॉर्थ। राहु काल रहेगा सुबह साढ़े दस बजे से दोपहर बारह बजे तक का। सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग रहेगा सुबह सात बजकर दस मिनट से लेकर के रात को नौ बजकर छत्तीस मिनट तक। भद्रा रहेगी शाम में सात बजकर बयालीस मिनट से लेकर के अगले दिन सुबह सात बजकर दस मिनट तक दिन का सबसे शुभ मुहूर्त रहेगा। दोपहर को बारह बजकर बीस मिनट से लेकर के दोपहर दो बजकर चौपन मिनट तक। विशेष क्या है, गीता जयंती है, भागवत गीता की उत्पत्ति का दिन। साथ ही साथ में मोक्षदा एकादशी भी है। और आपको बता दूं, हमारा जो विशेष उपाय है वो भी गीता जयंती और मोक्षदा एकादशी से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको भगवान श्री कृष्ण की कृपा से कैसे परेशानियों से मुक्ति मिलेगी, उसके लिए राशिफल को आखिर तक देखेगा। साथ साथ आपको ये भी बता दूं कि जो दिशाशूल रहेगा वो रहेगा पश्चिम दिशा की तरफ, इसलिए पश्चिम दिशा की यात्रा करने से बचें। अगर यात्रा करना बहुत ज़रूरी हो तो इत्र लगाकर घर से निकलें। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राशिफल की। पहली राशि मेष यानी एरीज के साथ में। मेष राशि वालों, व्यापार को लेकर नए विचार आएंगे, मित्रों की सलाह लाभदायक रहेगी, परिवार में खुशी रहेगी, संतान से शुभ समाचार मिलेगा, समस्या का समाधान होगा। उपाय ये करें कि चंदन के इत्र का इस्तेमाल करें। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। दफ्तर में कामकाज की प्रशंसा होगी, अचानक धन लाभ होगा, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, पारिवारिक सहयोग मिलेगा, मित्र मदद देंगे, परिवार की सेहत बेहतर रहेगी। उपाय ये करें कि सिक्के को पर दही लगाकर पेड़ पर चढ़ाएं। शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। सारी इच्छाओं की पूर्ति होगी, व्यापारिक यात्रा के योग हैं, दफ्तर में नई जिम्मेदारी मिलेगी, संतान से सुख प्राप्त होगा, रिश्तेदारों के साथ में संबंध बेहतर बनेंगे। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए अरहर दाल रखें। शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। लाभ के मौके मिलेंगे, कामकाज में परिजन सहयोग देंगे, मित्रों से निजी समस्याएं साझा ना करें, लोगों के गलत बयान से परेशानी बढ़ सकती है, पैसे का ध्यान रखें। उपाय ये करें कि पूजा घर में इत्र चढ़ाएं। शुभ अंक सात रहेगा, शुभ रंग रहेगा सिलेटी।
पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। सभी समस्याएं हल होंगी, दफ्तर का माहौल सुधरेगा, छात्र पढ़ाई लिखाई में बदलाव लेकर आएंगे, खान पान के प्रति थोड़ी सावधानी बरतें, जंक फूड खाने से बचें। उपाय ये करें कि दक्षिण पूर्व दिशा में दीपक जलाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। सोचे हुए कामकाज पूरे होंगे, कार्यक्षेत्र में सफलता मिलेगी, अचानक से धन लाभ के योग हैं, दफ्तर में सहकर्मी सहयोग करेंगे, खास व्यक्ति से मुलाकात लाभदायक रहेगी। उपाय ये करें कि धर्मस्थल में चीनी चढ़ाएं, शुभ अंक एक रहेगा, शुभ रंग रहेगा लाल। सातवीं राशि तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। व्यवहार से लोग प्रभावित होंगे, गुस्सा करने से बचें, स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा, छात्रों की पढ़ाई लिखाई बेहतर रहेगी, शाम का समय परिजनों के साथ में बिता पाएंगे। उपाय ये करेंगे थोड़ी सी मिट्टी टॉयलेट में फ्लश करें, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे। व्यापार में अच्छा ऑफर मिलेगा, कलाकारों को बेहतर मौके मिलेंगे, घर पर अचानक मेहमान आएंगे, घरेलू माहौल खुशनुमा रहेगा, धर्म कर्म में रुचि बढ़ेगी। उपाय ये करें कि पक्षियों के लिए चावल रखें, शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। नवी राशि धनु यानी कि सजिटेरियस की बात करेंगे। नया काम करने की सोचेंगे, घर पर दोस्त मिलने आएंगे, घर में खुशियों का माहौल रहेगा, संतान की पढ़ाई में सहायता करेंगे, धार्मिक कार्यों में मन लगा रहेगा। उपाय ये करेंगे थोड़ी सी चीनी किचन की सिंक में जल प्रवाह करें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की बात करेंगे। दफ्तर में रुका हुआ काम जल्दी पूरा होगा, व्यापारिक व्यापारी जन अत्यधिक व्यस्त रहेंगे, विवाद में पड़ने से बचें, अनेक विचारों में खोए रहेंगे, लोगों का सहयोग भी मिलता रहेगा। उपाय ये करें कि नाभि पर थोड़ा सा शुद्ध घी लगाएं, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे। नए कार्यों में रुचि बढ़ेगी, कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा, बड़ा व्यापारिक सौदा मिलने के योग हैं, आर्थिक पक्ष मजबूत बनेगा, परिवार का माहौल खुशनुमा रहेगा। उपाय ये करें कि कलाई पर चंदन से टीका तिलक करें, शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करेंगे। खास काम पूरे होंगे, धन क्षेत्र मजबूत रहेगा, कामकाज की तारीफ होगी, छात्रों की पढ़ाई अच्छी रहेगी, कुमारों को विवाह प्रस्ताव मिलेंगे, संतान से सहयोग मिलेगा। उपाय ये करें कि कर्पूर का टुकड़ा सिर से बार कर जला दें, शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। तो दोस्तों अब समय है ये जानने का कि सभी राशि वाले क्या करें और क्या ना करें। सबसे पहले बात करेंगे सफलता पाने के लिए सभी राशि वाले क्या करें। तो देखिए, भगवत गीता का पाठ करें, श्री कृष्ण पर गुलाबी फूल चढ़ाएं, सुहागन ब्राह्मणी को शक्कर दान करें, सौंदर्य प्रसाधन का प्रयोग करें, आटा शक्कर घी खरीदना शुभ रहेगा, गुलाबी रंग के कपड़े पहनना शुभ रहेगा, आंवला का पेड़ लगाना शुभ रहेगा, उत्तर दिशा की यात्रा शुभ रहेगी। अब बात कर लेते हैं असफलता से बचने के लिए क्या ना करें। तो देखिए, उदासीन ना रहें, गंदगी ना फैलाएं, जीवन साथी को समय देने में कोताही ना बरतें, खाकी रंग के कपड़े ना पहनें, परवल का दान और उपयोग ना करें, खट्टी चीज़ों का सेवन ना करें, पश्चिम दिशा की यात्रा ना करें। तो दोस्तों अब समय है आज के स्पेशल उपाय का, वो स्पेशल उपाय जो परेशानियों से आपको मुक्ति दिलवाएगा। देखिए, खास दिन है, ये दिन जो है गीता जयंती का दिन है, मोक्षदा एकादशी का दिन है। ऐसे में विशेष रूप से गीता का पाठ जरूर करें, नंबर एक। और भगवान श्री दामोदर भगवान श्री कृष्ण का पूजन करें और परेशानियों से मुक्ति पाने के लिए घी में शक्कर मिलाकर भगवान दामोदर पर अर्पित करें और इस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम दामोदराय नमः। आश्वस्त करता हूं आपको, परेशानियों से निश्चित मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। इजाजत दीजिए, नमस्कार, नमः शिवाय।